हिद्राबाद के एक मकामी होटल में यूथ और अफ्यर्थ स्पोर्स डिपार्टमेंट हुकुमत सिन की जानिप से समाजी वर्कों जागर करने के लिए एक सेमिनार मुनकित कराए गया तकरीब में असेस्टिन कमिशनर तलका देही सुरहन अजाज़ अपड़ो राशित खिलजी डिस्ट्रिक हालत आफिसर हैदराबाद लाला जाफर अनी सासिदी के अताउला शाह जुने डहरी सेद रिहान अली स्यासी समाजी और सहाफियों समिन नोजवानों की बड़ी तादा के लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमारी 50 to 60 परसेंट जो पॉपलेशन है वो यंग है हमारे पास एक पॉपलेशन यंग पॉपलेशन का एक बूम है जिसको यूटलाईज करना हमें हमारे लिए बहुत जरूरी है और हम फोरण कंट्रीमें देखता है कि यंग के लिए और यूथ में इसपोर्ट के फरुख के लिए बहतरीन काम कर रहे हैं नहीं सिर फैदराबाद में बलके पूरे पाकिस्तान में और मैं समझती हूं कि स्पोर्ट्स हमारे मुल्क का एक असासा है और उसको मजबूत और मुस्तहकम बनाने के लिए ये हमारा जाती फर्ज है कि हम एदारों के साथ मिलकर यूथ को मज़ीद इंपावर करें और स्पोर्ट्स को और ज्यादा इन करें मैं समझता हूँ कि हमारे पास एक बहुत बड़ा जम्य गफीर है पापुलेशन का यूथ में और उसको यूटलाइज होना चाहिए लेकिन हालाद भी कुछ हैसे थे और उसके इलावा हमारा जो यूथ है वो भी कुछ वक्त से बिलकुली खामोश था लेकिन इन्शालला अब आगे गवर्मेंट आफसेंद और जो हमारे दूसरे डिपार्टमेंट्स हैं भो मिलके इस पोस्ट डिपार्टमेंट डूसरे जो बी है भो मिलके इन्शाला आगे जो हमारा जूर था रहा है उसको गाइड करेंगे कि उनको जाना कहा आपे है कि दे रहा है कोई ब्लड डोनेशन कैम्प लगा रहा है कोई स्कूलिंग पर तबज़ा दे रहा है तो ये सारी फलाई खिदमात कोई एक बंदा या अकेली गवर्मेंट नहीं कर सकते हैं जब सब मिलकर करतें तो ही इतना ज्यादा अवाम है माशाला हमारा और हिदरबाद में इतने लोग हैं तो मैं ये कहूंगी कि कोई एक बंदा नहीं कर सकता सब को मिल जुल की करना पड़ेगा रजाकाराना खिदमात देनी पड़ेंगी असलाम लीकुम मैं सबीन जावेद मोटिवेशनल स्पीकर हूँ इसके लावब पॉलिटिकल और सोचल अक्टिविस्ट भी हूँ योद के लिए तो देखें यही कहना चाहूंगी कि बिंगा योद मैं खुद जो है वो कॉलिश टाइम से जो है अक्टिविटीज कर रही हूँ है और इसके लिए पैशन होता है जो के इंटर्नी यह आप में डेवलाप होता है जब आप सोसाइटी में देखते हैं आपको प करना है उनकी बैटर्मेंट के लिए करना उनको सौट आट किस तरह से करना है यूज के हवाले से अगर हम देखें तो आज कल हम अपने कंट्री में बेदेखा जा तो वॉलेंटरिजम बहुत कम हो गया है और वॉलेंटरिजम एक ऐसा अमल है जो हम अपने जाती मफाद को छ जन्हों ने ये प्रोगाम के लिए फंड दिया हमें और आज के जो टॉपिक है कि कमिनुटी सर्विस और रजाकाराना सरकर्मियों में नोजवानों की शमूलियत इस एप के इविट्स होने चाहिए इसमें हमने मुक्तलिफ स्पीकर्स बुलाया है मुक्तलिफ आफसर बुल तक्सीम किये गए जरूर इस अमल की है कि नोजवानों को बढ़ चरकर समाधी कामों में हिस्सा लेना चाहिए और अपनी जहानत और मेहनत से इस मुल्क को तरकी की रहा पर गामजन कर सकें केमरामेन उमर हैत के साथ इमरान चलंग क्यारी धूम टीवी नियूज झाल